आप देख रहे हैं यूपी क्राइन नियूज अप्राद के खलाब चंग नवश्कार में हुए शुशु ग्लाद स्वागत है आपका यूपी क्राइन नियूज वे खबरों मदस्तार में जाने से पहले आए नज़दार दिहने आज़ की फिट लाइंग पड़ वदेपुर में मैला जिला अस्पताल में धूमधाम से मनाया जा रहा हवाली का दिवस बिजलार में विजली के बिल का भुकतान कर देने के बाद भी किसानों का काटा गया कनेक्शन गर्तन दिवस को भवे बनाने के लिए जुटा पुलिस महकमा रहा है केंद सरकाई की उजला योजना के अंतरकत गोवर्धन के गावडीक में 20 ला भारतियों को मुहया कराए गए गैस कनेक्शन माओ में बनाया गया मद्दाता जागरूकता दिवस का जिक्रम में बड़ी संख्या में उपस्थित रहे लोग अब खब्रबस्तार में भारत वर्ष में बेटी किसी से कम नहीं चांसे लेकर हर छेतर में अपना फर्चम फेरा चुकी है हमारी देश की बेट्यों के सम्मान में पूरे देश में रास्टर बाले का दिवस धूम धाम से मनाया जा रहा है तो वहीं जन्मित फदेपुर भी इस से अच्छूता नहीं रहा फदेपुर के महला जिला अस्पताल में भी बाले का दिवस धूम धाम से मनाया जा रहा है उत्ते प्रडेश वाओ मियां जला धिकारी में जने एक कुमा निया जला भाइल अस्पाऽ में असकी तारीग में जन्में लेनी वाली बेटियों की माताओ को सबाने लेत किया वहीइ तरीके के भीयान चला जा रहे हैं यह के लिए लोगों को इसके बारे मिले में जवरित करने के लिए इसके लब गांव में आप लोगों को पता ही हम लोगों के जा घ्रन से हो जाये तो बहतर है दूसरा तरीका है इन्फोर्स्मेंट का जितने सारे हॉस्पिटल्स हैं उन सब पे हमारी बराबर की नजर है इंटर्वल्स पे हम उनके खलाफ अग्यान भी चलाते हैं जहां जहां प्रक्रण सामने आते हैं उसमें भी कारवाई करते हैं और पिछले दिनों में आप लोगों ने देखा हुआ अभी भी बहुत सारी जगों पर भी बाकी है मैं यह मानता हूं कि भी सक्ति बहुत ज़ला जरूरी है और पेरिफेरी के हम बना रहे हैं बहुत जल्दी वहाँ पर कारवाई करें हैं किस तरीके से आप ट्रेफ महला दे रहे हैं किस तरीके के बच्चों को आगे जाते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहरे बहुत सारे कारेक्रम जिले में किये जारे हैं आज का दिन हमने खास रखा था करनिया जन्मोत्सव के लिए तो जो भी जिला अस भारतवर्ष में आज बेटी किसी से कम नहीं हैं चांद से लेकर हर्चे तुमें अपना परचम फेरा चुकी हैं हमारे देश की बेटियों के समान में आज पूरी देश में राश्च्र बाली का दिवस धूम धाम से बनाए गया तो वहीं जन्प फतेपुर में भी इससे परकार के मनसूबों पर पलीता लगाती दिख रही है बिजनोर की थाना कोटवाली देहाद छेदर के बिजली घर का है जहां पर बिजली के बिल का भुफतान कर देने के बाप भी किसानों का कनेक्शन कार दिया गया यहां तक की बता जा रहा है कि विद्द वभाग अपने बिजली के बिल का भुकतान कर देने के बाद भी उनका कनेक्शन कार दिया गया यहां तक बता जा रहा है कि विद्द वभाग अपने मन मताबिक घर घर बिजली का बिल भेज रहा है और मोटी रखम का बिल भेज जा रहा है उस किसान का यहीं मानना है कि जब सरकार 18 गंटे चंशर्मा को बंधग बना लिया पूरे बिजली घर का घराव कर अपना गुस्सा दाहिर करने लगे काफी मशकत के बाद अवर अभियंता ने किसानों को अपना पीछा चुड़वाया चंशर्मा का समधान हो सकते हैं जिस तरह सर यह बता रहे हैं कि 60-60 रुपया बिल आ गया है और बिजली इतनी आ नहीं रही है और खंबो से लाइट नहीं दिया गया है क्या मामला क्या है सर्थ कुछ जगह हैं जहां पर मीटर नहीं सप्लाई से जोड़े गई हैं उन्हें हम जेई और लाइनमेंट के तुरू जुड़वा रही हैं जिससे कि उनसे मीटर से उनकी सप्लाई चालू हो जाए और दूसरा यह है कि जो बिल एकदम से जादा आ रहे है वो मैंने पहले ही कहा एक चत्राटस है क्योंकि जिस्टम मीटर्ड पे आ रहा है उसकी जाए से ट्रांजिक्शन की वजए से और एक दम से बहुत जादा टैरिफो कि वज़गे जो ड़लती है उन-लाइन में उसकी उजए से एक दम से बहुत जादा बिल चैब ज़ड़ ज़ब कर रहे हैं उसका ह कुछ किसान अपने हाथों में बिल लिये कड़े हैं और रसीद भी है कि हम बिल जमा कप चुके हैं लेकिन उसके बावजूद में उनकी सप्लाई काड़ दी गई यह क्या मामला है ऐसा था पहले जो था मैनूल रसीद यह कटती थी तो उस मैनूल रसीद की हो जैसे कई बार उ सब्सक्राइस फुक किसानव सुफ प्रसान की घलती है मांट से मांच किया खत्म घ्येसरे धोर्डम्नुम हो जायन होगया तो यह रहता है कि भी आज हैं जागरो हो और वो महीने, दो महीने, छे महीने में, वो बिल जमा करें, जिससे कि उस पर बहुत ज़्यादा वर्टन ना पड़े एक तम से बिल जमा करें यहां आशवाशन देते हुए कि जल्दी ही आपकी समस्या का निश्चारन कर दिया जाएगा, परन्तु किसानों जल्दी समस्या का निश्चारन नहीं हुआ तो सरकार को भी आने वाले चुनाओ, 2019 के लिए भी चेताम नीदी है नौर्स से समबादाता सलीम एहमत की रिपोर्ट, यूपी क्राइम डियूज गर्टन दिवस को भव बनाने के लिए पुलिस महकमा पूरी तरह से जुड़ गया है ताकि इस दिन को खास बनाय जा सके गर्टन दिवस के तयारियों को लेकर पुलिस लाइन में परेड का फुल ड्रस रहसर किया गया सिद्ध छेतर अधिकारी जिते ने दुबे के नितुत में परेड का आयूजन किया गया परेड के दुराण जो कामिया नजर आए उनको दूर करने के लिए सीओने पुलिस लाड हैजा सामने आए उनको दूर करने के लिए सीओने डिडिकारी ओं दुबे और आर आई को जरूरी निर्धशा निर्देश दिए बहुत उत्साह के साथ आगामे 26 जनवरी की तैयारियां चल रही है गरतंतर दिवस की जो परेड है पिछले 10 दिनों से उसकी परेड की तैयारी चल रही है लगबख सारी तैयारियां पुरी हो चुकी है इस परेड में मुख्य आकर्शन जो पुलिस कर्मी उनके साथ में NCC के बच्चे और Home Guards इनकी जो परेड की ड्रिल है साथ में विभिन जो पुलिस के प्रजेक्ट्स होते हैं विभिन आकर्शन होते हैं जैसे कि पुलिस का कमंडो दस्ता है नारीश योक्षा दस्ता है फायर सर्विस यानि की अगनी शमन विभाग का दस्ता है और रेडियो शाखा का जो दस्ता है इस तरह से विभिन शाखाय कालिक्राम वाबे विविने स्कूलों के बच्चे आके तैयारी कर रहे हैं। पुल मिलाके तैयारियां लगबाग मुकमल हो चुकी हैं। और एक बहुत ही अच्छे 26 जनवरी के उत्सव को मनाने के लिए हम लोग तैयार हैं। सीज़ सीओ सिटी जिटें दुबे ने बताया कि रहर्सर के दोरान पुलिस कर्मियों ने अच्छा प्रदर्शन किया। कुछ मामली खामिया नजर आई जिने दूर कर दिया चाहेगा। महोबा से समाद दता भेरा जावत की रिपोर्ट यूपी क्राइम यूज केंद सरकार की यूजुला यूजना के अंतर गत गोवर्धन के गाउं अडिंग में 20 लाभर्तियों को गयास कोनेक्शन मुहया कराये गए। उजला योजना में गरीब परिवारों को निशुर्क ग्यास कनेक्शन मुहया कराने की केद सरकारी की योजना है। भाजपा कारीकरता अधिकारियों के सहयोग से गरीब परिवारों को चुन्हित कर योजना का लाप दिला रहे हैं। गोवर्धन के गाव अडिक में कॉर्परेटर बैंक के अधिक शिवा भाजपा मंडल सचिव कपिल अगरवार ने शुकरवार को बीस गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन सही सिलिंडर आदी मुहया कराए है। केंद सरकार की उजला योजना के अंतरगत शुकरवार को गोवर्धन के गाव अडिक में बीस लाबरतियों को गैस कनेक्शन मुहया कराए गया। और अभी यह हमारे जो अध्यक कोपरेटिव की इनके यहां पर इनके आवास पर माते जा रहा हैं। और आभी कुछ लोग रहे गएं। करीब इनका यह 25 का बाटने का टार्गेट है। और यह डेली ही सिलिंडर बितर करते हैं। अगर हम आकड़े के सब्सक्राइब बात करें अपसे तो लगबाट गाहों अलींगे इतना बड़ा गाहों अलीग है। और जुनको मिल गए उनको मिल चुके नहीं मिलें उनको दलवाये जाएंगे। आप कोई सेन्टर मिला है, आपको कैसे मैसूस हो रहा है। बढ़िया मिले और लूप बढ़िया अपसी तर ऐसे कूब लेका रहे है। आज तकरीबन करीब 20 बट गए हैं और हमने अब तक करीब 300 बट वा दिये हैं। और एक हैरा का टार्गेट है यहां का जो प्रधान मंत्री के द्वारा यहां पर जो सेवा दिया लिए उसको हम पूरा करवा रहे हैं। अच्छा आप तो बहुत बड़ी खुश हुई है क्योंकि यहां पर एक्शुली क्या है कि पहले से ही जो मध्यमवर्ग के परिवार की लोग ते उनके घर पे सभी के यहां पर कैस थी लेकिन जो आप गरीव हैं उनके घर पे गैस जा रही है तो बहुत खुश हैं उनकी कोपरेटिव बैंक के अध्यक्षव भाजपा मंडल सचीव कपिल अग्रवाल ने शुक्रवार को 20 गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन सही सिरेंडर आदी मुहया कराया मधुरा से समवा दाता खन्ना सैनी की डिपोर्ट यूपी क्राइम न्यूज माओं के मधुबन के सु अगुबा उप जलाधीकारी द्वारा दीव प्रजूलित कर कारेक्रम का विद्वत शुरुवात की गई कारेक्रम में चेतर के विद्यालेों के चात्रों द्वारा नाटक तथा गाएंके माध्यां से लोगों को जागरू करने का भरपूर कोशिश किया गया आज मध्वन तहसील के सुल्तानपुर बारा गाउं के फील्ल में मदान दिवस कायक्रम का आयजन किया गया कायग्रम के १ुट्षट somethin कर का बिद्वत बीदिव शुरुवात किया गया कायक्रम के च्चेतर में विद्वाडायों के च्था तथा छात्राओं ने नाटक तता गायन के माध्यम से लोगों को जागरुक करने का भरपूर प्रयास किया संबंद में मदवन SGM का कहना है कि भारत निर्वाशन आयोग के निर्देशा नुसार हर वर्ष 25 जनवरी को मददाता जागरुकता का इक्रम चलाया जाता है उसी क्रम में आज मदवन त जिसमें छेतर के तमाम विद्यारें के बच्चों द्वारा का इक्रम कर मददाताओं को जागरुक करने का भरपूर प्रयास किया जा रहा है वई भाजपा नेता अभिशेक सिंग का कहना है कि सरकार की मंसा के अनुरूप आज काईक्रम किया जा रहा है काईक्रम में छेतरवासियों की उपस्तिती सराहनी है तैसील में कारित लेक पाल अशोक सिंग का कहना है कि इस वर्ष जागरुकता काईकरम में काफी प्रचार प्रसार किया गया है जिसका परिणाम आज देखने को मिल रहा है सैकडों की संख्या में लोग आए हुए हैं सुल्तानपुर बारा गाउं की फील्ड में आज भारी संख्या में ग्रामेड इलाकों के लोग आए हुए हैं मदाता जागरुकता काईकरम के सफल आयोजन के लिए SDM निरंकार सिंग को लोग बधाई दे रहे हैं मौ से समवादाता जगदीश सिंग की रिपोर्ट यूपी क्राइम नियूज अब दीजे मज़े जाज़त देखते रहे हैं यूपी क्राइम नियूज आप देख रहे हैं यूपी क्राइम नियूज अप रात के खलाब चंग